नमस्कार दोस्तों, बहुत दिनों के बाद आ, समय मिला और इसी कड़ी में आज का एक वीडियो बना रहा हूं, जिसके अंतर्गत मैं आप सभी को बताऊंगा कि पीजी के वैसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक अपना नामांकन नहीं करवाया है, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में करवाना चाह रहे हों, किसी भी डिपार्टमेंट में करवाना चाह रहे हों, तो उनके लिए कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स लेके आया हूं आज के इस वीडियो में। सबसे पहली बात करेंगे कि इस बार जो एडमिशन हो रहा है तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत पीजी में, तो वो ऑफलाइन हो रहा है, जैसा कि आप सभी कोई जानते भी होंगे। और किन्हीं कारणों से जिनका छूट गया है, मान लीजिए कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो इस बार अप्लाई नहीं कर पाए हैं, तो हो सकता है अगर सीट वैकेंट रहती है तो फिर से एक सूचना के द्वारा फिर से पुनः हो सकता है एप्लीकेशन लिया जाए। लेकिन इसकी संभावना कम इस वजह से आकी जा रही है क्योंकि चार से पाँच महीने बाद फिर से जो है पीजी में एडमिशन होने वाला है, जो कि सत्र चौबीस से छब्बीस के लिए होगा। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट नहीं करा पाए हैं अपना एडमिशन, इस बार नहीं भर पाए, किसी भी कारणवश से अप्लाई नहीं कर पाए, तो वो निराश ना हो, क्योंकि चार पाँच महीने में फिर से पीजी का जो है एडमिशन शुरू हो जाएगा। अब बात करें जिन्होंने अप्लाई किया है इस वर्ष और जिनका लिस्ट में नाम आया है और जिनका लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो सबसे पहले बात करें जिनका लिस्ट में नाम आ गया है, तो वो ये ना सोचे कि हमारा जो मूल प्रमाण पत्र आएगा तभी जो है हम जाके एडमिशन ले पाएंगे। आ, कुछ ऐसे स्टूडेंट से मिला आज मैं जिनके पास मूल प्रमाण पत्र नहीं था, जैसे कि अंक प्रमाण पत्र जो है अभी तक बहुत सारे कॉलेजेस में नहीं दिया गया है, जिस वजह से स्टूडेंट्स में असमंजस बनी है कि किस प्रकार से हम जो है एडमिशन कराएं, क्योंकि वो सभी जानते हैं, सामान्यतः ऐसा होता भी है कि मूल प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है, विशेषकर पार्ट थर्ड का जो आपने एग्ज़ाम दिया है, चाहे आप जो भी ऑनर्स से आप ग्रेजुएशन किए हों, तो मूल प्रमाण पत्र एडमिशन के समय मांगता है। लेकिन इसका एक उपाय भी है, अगर मूल प्रमाण पत्र आने में समय है, अभी अंक प्रमाण पत्र आपको अभी प्राप्त नहीं हुआ है, तो उसका भी एक उपाय है। उपाय ये है कि अगर आपका लिस्ट में नाम आया है तो आप संबंधित डिपार्टमेंट जिसमें भी आप अप्लाई किए हैं वहाँ जाइए और एक आवेदन लिखिएगा विभागाध्यक्ष के नाम से, और उस आवेदन का विषय रहेगा कि पंद्रह से बीस दिनों में मैं अपना मूल प्रमाण पत्र, मेरा जो मूल अंक पत्र है उसका जो है छाया प्रति मैं पंद्रह दिनों से या बीस दिनों के अंदर जो है जमा कर दूंगा। अतः मेरा नामांकन स्वीकार किया जाए। ठीक है, तो ये एक प्रकार का एक आवेदन लिखना है जिसका शीर्षक मैंने आप सभी को बता दिया, जिसका विषय आप सभी को बताया। और उम्मीद है कि जो भी स्टूडेंट अभी तक एडमिशन नहीं लिए हैं, मन में असमंजस चल रहा है, कई स्टूडेंट से मैं ऐसे भी स्टूडेंट से मिला जो पिछले वर्ष भी मूल प्रमाण के चल प्रमाण पत्र के चलते जो है एडमिशन नहीं ले पाए, अप्लाई भी नहीं किया इन्होंने इवन। तो ऐसा नहीं है, तो ऐसा भी नहीं है कि बिना मूल प्रमाण पत्र के एडमिशन आप सभी का नहीं होगा, इस प्रकार की कोई बात नहीं है। जितने भी विभागाध्यक्ष होते हैं वे सभी स्टूडेंट की सिचुएशंस को समझते हैं और कॉपरेशन भी करते हैं। तो आप बेझिझक होके जिनका भी लिस्ट में नाम आया है वो मूल प्रमाण पत्र के बारे में तो ना ही सोचें, और अगर लिस्ट में नाम आया है तो जाके एडमिशन शीघ्रातिशीघ्र करा लें। ठीक है, अब बात करें कि आपको एडमिशन के दरमियान कुछ स्टेप्स यानी कि कुछ कार्य करने पड़ते हैं, जो चरण है। सबसे पहले आप सभी जब डिपार्टमेंट में जाइएगा, अगर लिस्ट में नाम आया है आपका, तो सबसे पहले जो भी डॉक्यूमेंट है आपको अटैच करने, जो भी डॉक्यूमेंट दिया गया है, वर्तमान में मैं अगर बताऊं तो आपको टेंथ का, ट्वेल्थ का और ग्रेजुएशन का जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है वो सभी सर्टिफिकेट लेके जाइएगा, उनका फ़ोटोकॉपी करा के, ज़ेरोक्स करा के आपको छाया प्रति के रूप में लेके जाना है। साथ ही तीन कॉपी फ़ोटो लग रहा है तो आप तीन कॉपी फ़ोटो आवश्यक रूप से रख लें, और एक जो है आईडी कार्ड के लिए भी फ़ोटो लग रहा है तो इस प्रकार से आप चार कॉपी फ़ोटो अपने साथ में रख लें। अब वहाँ आपको संबंधित डिपार्टमेंट से एक फॉर्म दिया जाएगा और उस फॉर्म को फिल करके फिर आपको छात्र सेवा केंद्र में जाके वहाँ साइन मुहर करवाना है, और वहीं से एक चालान का एक फॉर्म मिलेगा और उस चालान को भरने के बाद आप आपको जो रसीद की प्राप्ति होगी उसको संबंधित डिपार्टमेंट में जाके आप सभी को जमा करना है। इस प्रकार से आपका एडमिशन हो जाएगा। तो आप जब चालान का फॉर्म भरिएगा तो उसमें रोल नंबर जो है अनिवार्य होता है, इसीलिए आप जब भी डिपार्टमेंट जाइएगा, अगर आपका लिस्ट में नाम आया है तो अपना रोल नंबर, क्लास का रोल नंबर जो है वो ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, तो ये रही बात जो भी जिनका भी लिस्ट में नाम आया है उनकी। और मैं कुछ डिपार्टमेंट का 1st merit list का जो है पीडीएफ अटैच कर दूंगा अपने, या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में दे दूंगा, तो जो भी व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जुड़ जाइएगा। अब बात करें कि IRPM का बहुत दिन से क्लास जो है बंद है, समय के अभाव के कारण, आप सभी को जानते हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि शीघ्र अतिशीघ्र अपने क्लास को जो है स्टार्ट किया जाए, ताकि जो भी स्टूडेंट सेमेस्टर वन में है या टू में है या जो भी पीजी में अभी एडमिशन लिए हैं, उनके मन में बहुत सारे प्रश्न चल रहे होंगे, तो उन सभी प्रश्नों का निराकरण हमारे वीडियो के माध्यम से होगा। और मैं कोशिश करूंगा कि अगर समय मिलता है तो मैं आप सभी के लिए ज़रूर एक लाभप्रद वीडियो बनाऊं, जिसमें आप सभी का हो सकता है विषय से संबंधित कोई प्रश्न हो या हो सकता है आपके सिलेबस का ही कोई प्रश्न हो या आपके मन में जो भी प्रश्न चल रहे हैं वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। इस वीडियो में मैंने एक छोटा सा अपडेट आप सभी को दिया कि merit list में अगर आपका नाम आया है तो आप किस प्रकार से एडमिशन कराइएगा, और नहीं आया है तो भी घबराना नहीं है क्योंकि सेकेंड merit list अभी निकलना बाकी है, है ना। और जो स्टूडेंट किसी कारणवश एडमिशन नहीं करा पाए इस वर्ष, तो फिर से जो है चार पाँच महीने में फिर से जो है पीजी का एडमिशन होगा। इसीलिए आप लोग जागरूक रहिए और ग्रुप में जुड़ जाइए। अगर आपको किसी कारणवश जो है नोटिस नहीं पता चल पाता है कि कब फॉर्म निकलता है, तो इस सब के लिए आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं।